कैसे हैं आप लोग? आज के वीडियो में हम ग्रामर को शुरू करने वाले हैं और जो ग्रामर है, हम, मैं आपको पहले ही बता दूं कि हम वैन एंड मार्टिन से कवर करेंगे। एकदम बेसिक से जो कंसेप्ट होते हैं उनको लेके चलेंगे, क्लियर करेंगे और जो भी हाई लेवल तक के कंसेप्ट हैं उन सारे कंसेप्ट को हम कवर करेंगे। बीच बीच में बहुत सारी एक्सरसाइज, जितनी भी एक्सरसाइज जो आपकी वैन एंड मार्टिन बुक है उसमें एक सफिशियंट एक्सरसाइज दी गई है। अगर आप उतने क्वेश्चन कर लेते हो तो मेरे ख्याल से आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। उसके बाद बस आपको मिसलेनियस क्वेश्चन करने की ज़रूरत रह जाएगी, ठीक है। तो हम उन सारी एक्सरसाइजेज को करेंगे, मिसलेनियस क्वेश्चंस भी करेंगे और जितने भी कंसेप्ट है वो कवर करेंगे। तो ये एक Demo Class होने वाली है, जिन लोगों को नहीं पता है उनको मैं बता दूं। Demo Class का मतलब ये है कि जो अभी मेरे करंटली Paid Batch चल रहे हैं टीजीटी और पीजीटी के लिए, तो जो भी कैंडिडेट्स उसमें ज्वाइन करना चाह रहे थे उसमें से काफ़ी लोग एक डेमोन्स्ट्रेशन मांग रहे हैं कि कैसा आप पढ़ा रहे हो, तो इसीलिए मैंने सोचा कि एक Demo Class रख देते हैं। तो ये जितनी भी मेरी यूट्यूब पे फ्री वीडियोज हैं उसमें ये अवेलेबल रहेगी, तो जो लोग भी देखना चाहें इसको देख सकते हैं। अगर उन्हें अच्छा लगे तो वो बैच ज्वाइन कर सकते हैं। बैच जो है वो रैपिड बैच है, मैंने आपको पहले ही बताया था। रैपिड का मतलब ये है कि हम तेज़ी से सिलेबस कवर कराएंगे पूरा, टीजीटी का भी और पीजीटी का भी, जिसमें grammar plus literature part include रहेगा। और इसके अलावा पीडीएफ जो है, आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, जल्दी से फास्ट फॉरवर्ड पे लगा के आप वीडियो देखिए और आपको पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो बिना देरी किए हुए आज की क्लास जो है वो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं सेंटेंस से। एक सेंटेंस होता क्या है सबको पता है, हमने बचपन से ये डेफिनेशन पढ़ते आए हैं कि सेंटेंस क्या होता है। A group of words which makes a complete sense. शब्दों का एक समूह होता है जिसका एक कंप्लीट सेंस बनता है, कंप्लीट मीनिंग बनता है, उसको हम क्या कहते हैं, सेंटेंस कहते हैं। जैसे कि एक एग्जाम्पल दिया है, little Jack Horner sat in a corner. छोटा जैक हॉर्नर जो है वो कहाँ बैठा हुआ है, कॉर्नर में, कोने में बैठा हुआ है। अगर हम यहाँ पे जैक या हॉर्नर का कॉर्नर से इसको हम एक्सचेंज कर दें तो पूरे जो सेंटेंस का मीनिंग है वो बदल जाएगा, वो सेंटेंस नहीं बनेगा। तो इतना तो क्लियर है कि ये क्या होता है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है जिसका एक कंप्लीट मीनिंग निकलता है, राइट। आगे हम पढ़ेंगे काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस। अच्छा ये क्या है, ये हमारा बेस क्लियर करेगा, इससे हमारा क्या होगा, बेस जो है वो क्लियर होगा। ऐसा नहीं है इससे कोई क्वेश्चन एग्जाम में आने वाला है, आपसे काइंड्स ऑफ सेंटेंस पूछे जाएंगे, लेकिन ग्रामर जब भी आप ऊपर की ग्रामर पढ़ेंगे हाई लेवल की, तो सबसे पहले आपका जो बेस है वो बहुत क्लियर होना चाहिए, तभी जाके आपके आगे के कंसेप्ट जो हैं वो अच्छे से क्लियर हो पाएंगे, राइट। तो मैं आपको एकदम बेसिक से एकदम अच्छे हाई लेवल तक ले जाऊंगा, जिससे आप टीजीटी पीजीटी में जो भी, टीजीटी पीजीटी में मैं आपको पहले बता दूं, ऐसा नहीं है बहुत हाई लेवल के क्वेश्चन आते हैं, सिंपल से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आते हैं, लेकिन आपके कंसेप्ट क्लियर नहीं होते हैं, इसीलिए आप उनको गलत करके आ जाते हो। तो अब देखते हैं काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस कितने होते हैं। चार तरह के होते हैं जो हम जनरलाइज वे में जिनको हमने क्लासीफाई किया है। सबसे पहला विच मेक्स स्टेटमेंट और असर्शन, ठीक है, जहाँ पे कोई स्टेटमेंट दिया जाता है या कुछ भी असर्ट किया जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, डेक्लेरेटिव सेंटेंस बोलते हैं। आगे डेफिनेशन देखेंगे। जैसे एक एग्जांपल है, Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty कहाँ बैठे हुए हैं? दीवार पे बैठे हुए। एक हमने जनरल स्टेटमेंट दे दिया है, जैसे वो वहाँ खड़ा है, वो वहाँ बैठा है, वो पानी पी रहा है, तुम खाना खा रहे हो, ठीक है, तुम पढ़ाई कर रहे हो। ये क्या है? एक स्टेटमेंट है, इसको हम डेक्लेरेटिव सेंटेंस बोलते हैं। इसमें हमने कोई डिक्लेयर कर दिया है, ठीक है। तो या फिर कुछ हम सिंपल कुछ बोल रहे हैं, कुछ असर्ट कर रहे हैं, असर्टिव सेंटेंस भी इसको बोलते हैं। सेकंड है those which ask a question, जिसमें कोई क्वेश्चन पूछा जा रहा है, वेयर do you live, ठीक है, तुम कौन हो, तुम कहाँ जा रहे हो, तुम क्या कर रहे हो, वह वहाँ क्यों गया, तो इस तरह के सेंटेंस हैं, या तुम कहाँ रहते हो, तो इसमें इनको बोलते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस, राइट। जो थर्ड टाइप है जिसमें हम कोई कमांड देते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं, या कोई विनती करते हैं, कोई प्रार्थना करते हैं, निवेदन करते हैं किसी से, ऐसे सेंटेंसेस को हम क्या बोलते हैं? ऐसे सेंटेंस, सेंटेंसेस को हम बोलते हैं इम्पेरेटिव सेंटेंस। ये आगे अभी हम देखेंगे, इसके एग्जाम्पल देखो, be quiet, have mercy upon us, इसके ये एग्जाम्पल है, शांत हो जाओ, हम पे दया करो, ये ऑर्डर है और ये एक तरह से एक निवेदन है या फिर रिक्वेस्ट है, कुछ भी समझ लो। चौथा जो काइंड होता है वो होता है जिसमें हम अपनी सडन स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स को एक्सप्रेस करते हैं। How cold the night is, रात कितनी ठंडी है। जैसे अचानक से, जैसे अभी गर्मी चल रही है बहुत, कहते हैं ना यार कितनी गर्मी है आज, है ना, या कितने शर्म की बात है। तो अचानक से जो फीलिंग, जो हमारी स्ट्रॉन्ग फीलिंग जो बाहर निकल के आती है, how cold the night is, what a shame, तो इनको बोलते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, राइट। तो इनमें इनकी डेफिनेशन भी नीचे लिखी हुई है, इसको भी हम देख लेंगे। A sentence that makes a statement और असर्शन, उसको हम डेक्लेरेटिव सेंटेंस या असर्टिव सेंटेंस बोलते हैं। सेकंड जो है जिसमें हम कोई क्वेश्चन पूछते हैं वो क्या होता है? इंटेरोगेटिव सेंटेंस होता है। A sentence that expresses a command और एन एंट्रीटी, उसको हम बोलते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस। और the fourth kind is the sentence, a sentence that expresses strong feeling, जिसमें हमारी स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स निकल के बाहर आती हैं, उसको हम बोलते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। आई होप आपको सेंटेंस क्लियर हुआ होगा। आगे क्या है, आगे हम पढ़ते हैं अब सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट के बारे में, क्योंकि जब हमने सेंटेंस पढ़ लिया तो सेंटेंस में जनरली दो चीज़ें होती हैं, एक तो होता है हमारा सब्जेक्ट और दूसरा क्या होता है प्रेडिकेट। देखो इससे क्वेश्चन नहीं आता एग्जाम में, लेकिन आपका बेस क्लियर होना चाहिए, क्योंकि जब आपका बेस क्लियर होगा तो आगे की चीज़ें जो हैं वो उतने ही अच्छे से समझ में आएंगी। ठीक है, बात समझ में आई। तो एक चीज़ मैं और बता दूं, जिनको भी Paid Batch चाहिए वो मेरे WhatsApp नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में है। इसके अलावा आप इस नंबर पे, मैं यहाँ भी बता देता हूँ, इस पे आप कॉन्टैक्ट करिए seven zero six zero six double five six two nine. ठीक है, Paid Batch में हम कोशिश करेंगे टीजीटी थ्री मंथ में और पीजीटी फोर मंथ में हम ख़त्म करा देंगे आपका लिटरेचर और ग्रामर, और बहुत ही अच्छे से कराएंगे, ऐसा नहीं है कि जल्दी जल्दी में हम चीज़ें छोड़ देंगे। ठीक है, तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये Demo Class है, डेमो आप देख लीजिए, पसंद आती है तो कॉन्टैक्ट करिए, राइट। इसके अलावा देखते हैं अब ये सब्जेक्ट और प्रेडिकेट क्या होता है? When we make a sentence, जब हम एक सेंटेंस जो है वो आ, आ, मतलब बनाते हैं या फिर बोलते हैं, we name some person और thing, say something about that person और थिंग। सबसे पहली चीज़ तो हम क्या करते हैं, किसी पर्सन के बारे में कोई सेंटेंस होता है या किसी चीज़ के बारे में होता है, ठीक है, जो कि क्या होता है, सब्जेक्ट होता है। हम किसी चीज़ के बारे में बात करते हैं, किसी वस्तु के बारे में, भाव के बारे में या किसी व्यक्ति के बारे में बात करते हैं, तो जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो क्या है, सब्जेक्ट है, ठीक है। और जो बात कही जा रही है उसके बारे में वो क्या होता है, प्रेडिकेट होता है। Say something about that person और थिंग, उस पर्सन के बारे में हम जो भी कह रहे हैं, जिसके बारे में कह रहे हैं, उसके बारे में जो कह रहे हैं, ठीक है, तो जिसके बारे में कहा जा रहा है वो चीज़ क्या है, सब्जेक्ट। और जो बात कही जा रही है उसके बारे में वो क्या है, प्रेडिकेट, ठीक है। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया, आगे डेफिनेशन लिखी है, चलिए थोड़ा सा इसे बड़ा करते हैं, आई होप आपको दिख रहा होगा clear. In other words we must have a subject, मतलब दूसरे शब्दों में हमारे पास एक सब्जेक्ट होना चाहिए बोलने के लिए कुछ, ठीक है, और प्रेडिकेट होना चाहिए उस सब्जेक्ट के बारे में कुछ बात करने के लिए। बात समझ में आई? तो यहाँ पे hence every sentence has two parts, हर सेंटेंस के कितने पार्ट होते हैं, दो पार्ट होते हैं। The part which makes the person और थिंग बी स्पीकिंग अबाउट, पहला तो वो पार्ट है जिस पर्सन या चीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं, वो चीज़ क्या है, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, सब्जेक्ट बोलते हैं सेंटेंस का, बता दिया मैंने आपको। दूसरा जो उस सब्जेक्ट के बारे में कुछ बता रहा है, the part which tells something about the subject, ये क्या होता है, प्रेडिकेट होता है, राइट। आई होप इतना क्लियर है। अब यूजुअली ऐसा नहीं है ये परमानेंट, मतलब यही रूल है, रूल नहीं है, सामान्यतः ऐसा होता है कि सब्जेक्ट जो है वो हमेशा सेंटेंस के शुरू में आता है, लेकिन ओकेजनली मतलब कभी-कभी, कभी-कभी क्या होता है इसको प्रेडिकेट के बाद भी रख देते हैं। जैसे एक एग्जांपल है, हियर कम्स द बस, यहाँ बस आती है, तो यहाँ पे सब्जेक्ट तो द बस है, लेकिन इसको बाद में रखा गया है। Sweet are the uses of adversity. अच्छा ये लाइन कहाँ से ली गई है, लिटरेचर पढ़ रहे हैं भाई, साथ में ये बता दूं, विलियम शेक्सपियर का एक प्ले है एज यू लाइक इट, सबने नाम सुना होगा। इसमें फॉरेस्ट ऑफ आर्डेन नाम की एक जगह है जहाँ पे जो ड्यूक सीनियर होता है, ड्यूक सीनियर होता है वो वहाँ पे चला जाता है जब उसको छोटा भाई उसे उसके किंगडम से निकाल देता है। तो पहले तो स्टार्टिंग में बुरा लगता है भाई, उसका किंगडम वगैरह सब छिन गया, लेकिन बाद में धीरे धीरे उसे उस जंगल में अच्छा लगने लगता है क्योंकि वो नेचर की उसमें पहुंच गया था, इन द लैप ऑफ नेचर वो एंजॉय कर रहा था। तो उस वहीं से ये वो एक बार ये लाइन कहता है कि sweet are the uses of adversity, मतलब एडवर्सिटी क्या होती है, विपरीत परिस्थितियाँ होती हैं, मतलब उसने परेशानियाँ तो झेली लेकिन अब उसे मजा आ रहा है, ठीक है, अब उसे अच्छा लग रहा है। तो यही इसका कहने का मतलब है। तो यहाँ पे जो कहने का मेरा मतलब ये था, इसमें जो सब्जेक्ट है वो बाद में है सेंटेंस में। फिफ्थ है, in imperative sentence the subject is left out. जो इम्पेरेटिव सेंटेंसेस होते हैं उसमें सब्जेक्ट जो है वो अंडरस्टूड होता है, उसको छोड़ दिया जाता है। जैसे सिट डाउन, बैठ जाओ। अब किसी से किसी से कह रहे होंगे ना भाई तुम बैठ जाओ, ऐसा तो है नहीं हवा से बातें कर रहा है कोई, तो उसमें सब्जेक्ट अंडरस्टूड है। यहाँ पे यू होगा, यू सिट डाउन, तुम बैठ जाओ, ठीक है, यू अंडरस्टूड है, समझ में आ रहा है ना। थैंक हिम, कौन थैंक बोलेगा? उसे थैंक, धन्यवाद बोल दो, मैं, हम बोलेंगे ना, जिससे भी कहा जा रहा है। तो सब्जेक्ट जो यू है वो अंडरस्टूड है। मतलब जो इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं, मैं फिर से बता दूं, उसमें सब्जेक्ट जो है वो अंडरस्टूड होता है, राइट। आई होप इतना क्लियर हुआ होगा। अब एक्सरसाइज देख लेते हैं एक बार, ठीक है। हाँ, इसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट पे एक्सरसाइज है, मैं इसे जल्दी से कराऊंगा, एक एक चीज़ का मतलब नहीं समझेंगे। सब्जेक्ट और प्रेडिकेट हमें ढूंढना है पूरे पार्ट में। तो इसमें सब्जेक्ट क्या है? The crackling of geese saved Rome, ठीक है। तो, uh, हु सेव्ड रोम, रोम को किसने बचाया? द क्रैकलिंग ऑफ गीज। तो ये क्या है? सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट आप क्वेश्चन पूछ के भी ढूंढ सकते हो, जो आंसर होगा उसमें आपका सब्जेक्ट आ जाएगा और बाकी का बचा हुआ पार्ट क्या है? प्रेडिकेट है। सेकंड है the boy stood on the burning deck. Who stood on the burning deck? The boy. Boy क्या है? सब्जेक्ट है, बाकी का प्रेडिकेट है। Tubal Cain was a man of might. अच्छा, ये मैन ऑफ माइट क्या होता है भाई? मैन ऑफ माइट जो बहुत ही पावरफुल या करेजियस मैन होता है वो कौन होता है? मैन ऑफ माइट होता है, ठीक है, ताकतवर व्यक्ति। तो ट्यूबल केन यहाँ पे क्या है? सब्जेक्ट है। कौन मैन ऑफ माइट है? Tubal Cain, right. Stone balls do not make a prison. Stone ball जो है वो जेल नहीं बनाती है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टोन बॉल क्या है? ये सब्जेक्ट है, बाकी का प्रेडिकेट है। The singing of the birds delights us. जो सिंगिंग ऑफ द बर्ड्स है ये पूरा का पूरा सब्जेक्ट है। चिड़ियों का गाना हमें क्या देता है? हमें खुशी देता है, डिलाइट्स अस। समझ में आया इतना? ये सब्जेक्ट है पूरा, चिड़ियों का गाना, ठीक है। क्योंकि खुशी क्या दे रहा है? ना तो चिड़ियाँ दे रही हैं ना गाना दे रहा है, चिड़ियों का गाना दे रहा है। ये पूरा का पूरा सब्जेक्ट है, राइट। आगे जब हम वर्ब पढ़ेंगे तब आपको ये चीज़ और क्लियर होगी कि सब्जेक्ट क्या होता है अच्छे से। सिक्स है Miss Kitty was rude at the table one day. Miss Kitty जो थी वो टेबल पे रूड थी एक दिन, तो मिस किटी तो सब्जेक्ट हो गया, समझ में आ रहा होगा, बाकी का बचा हुआ क्या हो गया? प्रेडिकेट हो गया। सेवेंथ है he has a good memory. He subject, बाकी का प्रेडिकेट। आपको जो चीज़ नहीं समझ में आ रही है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जो मेरे पेड ग्रुप के मेंबर हैं आ, वो आ, ग्रुप में मैसेज करके पूछ सकते हैं, ठीक है। Bad habits grow unconsciously. Bad habit जो है वो क्या है? सब्जेक्ट, और बाकी का क्या है? Predicate. The earth revolves round the sun. जो अर्थ है वो किसके चारों ओर घूमती है? सन के। तो अर्थ क्या है आपका? सब्जेक्ट है। टेंथ है nature is the best physician, ठीक है। तो यहाँ पे नेचर क्या है? नेचर जो है वो सब्जेक्ट है और बाकी का क्या है? प्रेडिकेट है। ऐसे ही इलेवंथ है Edison invented the phonograph. Who invented the phonograph? Edison. Edison क्या है? सब्जेक्ट है, बाकी का प्रेडिकेट है। ट्वेल्थ है the sea hath many thousand sands. Sea क्या है? सब्जेक्ट है, बाकी का प्रेडिकेट है। थर्टीन है we can not pump the ocean dry. We क्या है? सब्जेक्ट है, बाकी का प्रेडिकेट है, ठीक है। तो इसमें सारे ऐसे ही हैं, जो लास्ट वाले एक बार हम देख लेते हैं, ठीक है। जैसे लास्ट में क्या है, हाँ इसको सही करते हैं एक बार।
ट्वेंटी टू है, no man can serve two masters. ये पीडीएफ मैं ग्रुप में डाल दूंगा, आप करना, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, अच्छे से आपसे सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। अगर बाई चांस कुछ कंफ्यूजन लग रहा है तो आप मुझसे पूछ लेना, ठीक है। No man can serve two masters, no man, no man क्या है, तो कोई भी आदमी दो मास्टर को सर्व नहीं कर सकता, तो नो मैन सब्जेक्ट है, बाकी का प्रेडिकेट है, ठीक है। ये भी ऐसा ही है जिसमें सब्जेक्ट लास्ट में है, उसको हम देख लेते हैं। जैसे ये है, आ, इसको थोड़ा सा इधर बढ़ाते हैं, आखिरी वाला, on the top of the hill lives a hermit, ठीक है। हिल की टॉप पे कौन रहता था, हर्मिट रहता था। तो अ हर्मिट इसमें जो सब्जेक्ट है वो बाद में रहता कौन था, यहाँ पे वर्ब क्या है, वर्ब लिव है, और ये किसको, आ, ए, ए, किसके साथ मतलब जुड़ी हुई है, किसके साथ है, हर्मिट के साथ। कौन रह रहा है, हर्मिट रह रहा है, ये हिल तो नहीं रह रही है, ठीक है। तो जो वर्ब है, जो आपकी मेन वर्ब जिसके साथ जुड़ी हुई, हुई, हुई होती है, वही क्या होता है, आपका सब्जेक्ट होता है। हर्मिट जानते हो ना, साधु को कहते हैं, ठीक है, जो बिल्कुल ही एकदम साधु सन्यासी होता है उसको हर्मिट बोलते हैं, एकदम सिंपल सादा जिंदगी जीने वाला। तो ये हर्मिट कहाँ रहता था, हिल की पहा-, मतलब जो पहाड़ी है उसकी एकदम चोटी पे रहता था। तो ये हर्मिट क्या है यहाँ पे सब्जेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं। अब है the phrase and the clause. अब ये भाई बड़े कंफ्यूजिंग चीज़ होते हैं, ज़िंदगी में आज तक लोगों को समझ में नहीं आया कि ये क्लॉज क्या होता है, फ्रेज क्या होता है। आज आपका ये डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए पढ़ते हैं। Examine the group of words in a corner. In a corner को देखो, इसका मतलब क्या होता है, कोने में, कोने में। इट मेक सेंस, मतलब तो निकल रहा है बट नॉट कंप्लीट सेंस, लेकिन पूरा मतलब नहीं निकल रहा है। इन अ कॉर्नर, कोने में, ठीक है, इसका कुछ ना कुछ मतलब निकल रहा है लेकिन पूरा मतलब नहीं निकल रहा है। Such a group of words, ऐसे ग्रुप ऑफ वर्ड्स को, ऐसे शब्दों के समूह को, विच मेक सेंस, जिनका सेंस तो होता है लेकिन कंप्लीट सेंस नहीं होता, उसको क्या बोलते हैं, फ्रेज बोलते हैं, राइट। समझ में आया ना। फ्रेज क्या होता है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, शब्दों का समूह होता है, उसका अर्थ भी निकल रहा है लेकिन पूरा अर्थ नहीं निकल रहा है, तो उसको सेंटेंस नहीं बोल के हम क्या बोलते हैं, फ्रेज बोलते हैं। In the following sentences the group of words in italics phrase, जो इटैलिक्स में जो लिखे हैं वो क्या है, फ्रेज है। ऐसे ये पूरा सेंटेंस लिखा है, the sun rises in the east, सूरज कहाँ उगता है, पूरब में उगता है, तो पूरब में, इन द ईस्ट, ये क्या है, फ्रेज है, right. Humpty Dumpty sat on a wall, तो हम्प्टी डम्प्टी कहाँ बैठा है, वॉल पे बैठा है, तो ऑन अ वॉल, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, फ्रेज हो गया। There came a giant to my door, एक जाइंट आया मेरे दरवाजे पे, तो टू माई डोर मतलब मेरे दरवाजे पे, ये क्या है आपका फ्रेज है, ठीक है। आई होप इतना क्लियर हुआ होगा। आगे देखते हैं, ऐसे ही है, it was a sunset of great beauty, तो ऑफ ग्रेट ब्यूटी क्या हो गया यहाँ पे, फ्रेज हो गया। The tops of the mountains were covered with snow, जो माउंटेन की टॉप थी वो किससे कवर थी, स्नो से, तो ऑफ द माउंटेन्स क्या है, फ्रेज है। Show me how to do it, तो हाउ टू डू इट क्या है, फ्रेज है। आई होप इतना क्लियर हुआ होगा, कुछ नहीं समझ में आए पूछ लेना। सेवेंथ है, हाँ आगे, हाँ ठीक है। सेवेंथ है examine the group of words in italics in following sentences. अब देखो इनको देखो, he has a chain of gold, he has a chain of gold, उसके पास चेन है किसकी, सोने की, तो सोने की, ऑफ गोल्ड क्या है, फ्रेज है। बट इसको हम दूसरी तरह से भी लिख सकते हैं, he has a chain which is made of gold, मतलब वही है, उसके पास एक चेन है जो कि किसकी बनी हुई है, सोने की, सेम चीज़ है। But we recognise the first group of words as a phrase, जो पहला ग्रुप ऑफ वर्ड है ये तो फ्रेज है, लेकिन, लेकिन जो सेकंड ग्रुप ऑफ वर्ड है इसमें एक सब्जेक्ट है विच, विच क्या है, एज अ सब्जेक्ट वर्क कर रहा है जो कि बनी हुई है। देखो ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है, ये एक कंप्लीट सेंटेंस है अपने आप में। इसमें क्या है, इसमें प्रेडिकेट है इज मेड ऑफ गोल्ड, और विच क्या है, सब्जेक्ट है। तो such a group of word which forms part of sentence, जो कि सेंटेंस, ये पूरा सेंटेंस तो ये है भाई, लेकिन इसका जो पार्ट है इसमें भी जब एक सब्जेक्ट और प्रेडिकेट हो तो इसको क्लॉज बोलते हैं। जैसे फ्रेज क्या है, जैसे ऊपर वाला देखो एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ, ये फ्रेज है, क्या इसमें सब्जेक्ट है ऑफ गोल्ड में? नहीं है, ठीक है। तो ऐसे ग्रुप ऑफ वर्ड जिसमें एक सब्जेक्ट हो और प्रेडिकेट भी हो, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्लॉज बोलते हैं। उसको हम क्या बोलते हैं, क्लॉज बोलते हैं। इसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट हो। और ज-, ऐसा पार्ट ऑफ सेंटेंस जिसमें ये चीज़ ना हो, उसका एक प-, प-, मतलब थोड़ा सा अर्थ निकल रहा हो, पार्शियल जो मीनिंग है उसका आपको निकल रहा हो, तो वो क्या होता है, वो फ्रे-, फ्रेज होता है। और बाकी अगर उसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट है तो वो क्या हो जाएगा, क्लॉज हो जाएगा, राइट। आई होप इतना क्लियर हुआ होगा आपको। इन द फॉलोइंग सेंटेंस, जैसे क्लॉज वाले हम दो तीन सेंटेंस और देखते हैं। आ, जैसे ये people who pay their debts are trusted, ठीक है, तो ये पूरा का पूरा एक सेंटेंस है, पीपल जो कि अपना डेप्ट मतलब उधार चुकाते हैं, उनसे उन पे भरोसा किया जाता है। तो ये तो पूरा का पूरा सेंटेंस है। अब इसमें हु पे देयर डेप्ट, सेंटेंस के अंदर भी एक सेंटेंस है, हु पे देयर डेप्ट्स, तो डेप्ट्स, अ, मतलब उधार होता है। तो यहाँ पे हु क्या है, जो, पे मतलब चुकाते हैं, देयर डेप्ट्स अपना डेप्ट, तो ये एक सब्जेक्ट है और बाकी पूरा क्या है, प्रेडिकेट है। तो इसमें एक सब्जेक्ट और प्रेडिकेट है, ये क्या है, ये एक क्लॉज है, ये क्या है, एक क्लॉज है। ऐसे ही अगला देखो, we can not start while it is raining, ऐसी इसमें क्या है, ये क्लॉज है। इसमें I think that you have made a mistake, इसमें you have made a mistake clause है, क्योंकि यू क्या है सब्जेक्ट और बाकी का क्या है प्रेडिकेट। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा फ्रेज क्या होता है, क्लॉज क्या होता है। एक बार फिर से बता दूं, फ्रेज जो है वो एक पार्ट ऑफ सेंटेंस होता है जिसका कंप्लीट सेंस नहीं निकलता है, पार्शियल सेंस निकलता है, वो क्या होता है, फ्रेज होता है। वही चीज़ क्लॉज भी होती है, लेकिन उसमें भी वही पार्शियल, अ, उसका अर्थ ही निकलता है, ऐसा नहीं पूरा मीनिंग निकलता है। हु पे देयर डेप्ट्स, जो अपना, अ, डेप्ट चुकाते हैं, जो अपना उधार चुकाते हैं, तो इससे पूरा मीनिंग नहीं निकला है, ठीक है। पूरा मीनिंग तो ये पूरा सेंटेंस पढ़ोगे तब निकलेगा। तो ये भी पार्ट ऑफ सेंटेंस होता है, लेकिन इसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट दो चीज़ें होती हैं, तो इसको हम क्या बोल देते हैं, क्लॉज बोल देते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, अब पढ़ते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच। एकदम प्रॉपर नहीं पढ़ेंगे अभी हम, आ, उसमें पढ़ेंगे, उसके बाद वन बाई वन एक एक पार्ट ऑफ स्पीच को हम कैसे स्टडी करेंगे एकदम डिटेल में, ठीक है। अभी हम ऊपर ऊपर से बस डेफिनेशन देखेंगे जितने भी पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं उनकी। चलिए, Words are divided into different kinds और क्लासेस। वर्ड्स जो हैं उन्हें अलग-अलग क्लासेस या काइंड में डिवाइड किया जाता है, उनका डिवीजन कर रखा है, उसको हम क्या बोलते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच बोलते हैं। अकॉर्डिंग टू देयर यूज, जैसे हम यूज करते हैं, ऐसा नहीं है किसी वर्ड को एकदम उस पर टैग लगा दिया कि भाई ये वर्ब है तो वर्ब ही होनी है, इसको एज अ नाउन यूज नहीं कर सकते, या कोई नाउन है तो उसको मतलब बदलता रहता है उनके यूज के अकॉर्डिंग, उस पर कोई टैग नहीं लगा देते हैं कि ये ऐसे ही यूज होना है, right. That is according to the work they do in sentence, जो भी वो काम करते हैं सेंटेंस में उसी तरह से उनका हम क्लासिफिकेशन करते हैं। अच्छा, ये नंबर में कितने होते हैं, 8 होते हैं। देखो इससे एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके टीजीटी पीजीटी में। पीजीटी में इससे पिछली बार 3 क्वेश्चन आए थे और इतने ईजी थे, लोग उनको गलत करके आए थे, फ्री के ये 3 क्वेश्चन दे आए थे, ठीक है। तो आराम से इनको ध्यान रखना है। इससे ये 3 क्वेश्चन तो डायरेक्ट पूछे थे कि ये कौन सी पार्ट ऑफ स्पीच है, इनडायरेक्ट वे में भी पूछते हैं कि यहाँ पे क्या भरा जाएगा, ठीक है। तो बहुत क्वेश्चन आते हैं, अगर ये आपका टॉपिक क्लियर है तो आधी ग्रामर आपकी कवर है, ये मान के चलो आप, ठीक है। आगे देखते हैं, noun, adjective, pronoun, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. बस हमें इतना पहचानना है कि वर्ड होता क्या है, नाउन को क्या है सेंटेंस में। अगर एक सेंटेंस लिखा है पूरा तो हमें उसमें एक एक वर्ड पता होना चाहिए कि ये क्या चीज़ है, और ये आप पढ़ लोगे तो आधी ग्रामर आपकी कवर हो जाएगी। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले तो नाउन, नाउन हम बचपन से पढ़ते आए हैं, ठीक है। व्यक्ति, वस्तु, भाव, स्थान, ये सब का नाम क्या होता है, संज्ञा होता है। तो noun is a word used as, as a name of a person, place और थिंग, ठीक है। किसी भी पर्सन, प्लेस या कोई भी चीज़ हो, दुनिया में कोई भी चीज़ हो, उसका आप बस नाम रख दो, वो क्या हो जाएगी, नाउन हो जाएगी। कैसी भी हो, चाहे वो साकार हो, निराकार हो। निराकार का मतलब एब्स्ट्रैक्ट हो, जिसको हम सेंसेस द्वारा परसीव ना कर पाएँ, ठीक है, या फिर वो साकार हो, मतलब जिसको हम अपने सेंसेस के द्वारा परसीव कर पाएँ। तो वो कैसी भी चीज़ हो, बस उसका आप नाम रख दो, वो क्या हो जाएगा, नाउन हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए देख लेते हैं, अभी बहुत ही एकदम संक्षेप में देखेंगे, ब्रीफ में देखेंगे। आने वाले जब हम इनको वन बाई वन स्टडी करेंगे तो एक एक चीज़ डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी मैं आपको बस एक बेसिक आइडिया दे रहा हूँ इस वीडियो में। तो नाउन क्या है, एग्जाम्पल देखते हैं। पहला, Akbar was a great king, ठीक है। इसमें देखो दो नाउन है, एक तो अकबर है, अकबर तो उसका सीधा सीधा नाम ही है, और किंग भी भाई किसी, अ, किसी को ही बोलते हैं कि वही चीफ ऑफ स्टेट होता है जो मोनार्की में, ठीक है, उसको ही तो किंग बोलते हैं। ये नामाकरण किया गया है कि उस एक ही प-, पर्टिकुलर व्यक्ति विशेष को ही किंग कहा जाएगा, ऐसा थोड़ी ना सबको किंग कहते घूमोगे। तो ये वैसे तो कॉमन नाउन है, लेकिन ये भी क्या है, नाउन है। कोलकाता नाउन है, शहर का नाम है, हुगली नदी का नाम है, ठीक है, ये भी नाउन है। Kolkata is on the Hooghly, Hooghly जो रिवर है। The rose smell sweet, rose कैसा है, कॉमन नाउन है, हर गुलाब को रोज ही बोलोगे, ठीक है। इस तरह का दिखने वाला जो भी फूल है वो क्या है, रोज है, ठीक है। तो ये कैसा है, कॉमन नाउन है, लेकिन नाउन है। आगे हम बताएंगे आपको, जितने भी क्लासिफिकेशन करेंगे नाउन के, एक एक चीज़ को अच्छे से समझाएंगे। द सन शाइन्स ब्राइट, ठीक है, तो ये सन क्या है, नाम है, ठीक है, एक सेलेस्टियल बॉडी है, उसी को तो सन बोलते हो, अब दूसरी चीज़ को सन थोड़ी ना बोलते हो, तो ये क्या है, नेम है, ये क्या है, नाउन है।
His courage won him honour. अब ये करेज और ऑनर कैसे हैं? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ठीक है। करेज मतलब साहस, ऑनर मतलब सम्मान, ठीक है। तो ये भी क्या है? नाउन है। ये एब्स्ट्रैक्ट है, जिसे आप अपने छू नहीं सकते हैं, उसको स्मेल नहीं कर सकते हैं, देख नहीं सकते हैं, लेकिन आपको पता ही ये चीज़ होती है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। द वर्ड थिंग, थिंग में क्या क्या चीज़ें आती हैं? All objects that can see, hear, taste, touch और स्मेल। जो हम, जो चीज़ें हम देख सकते हैं, सुन सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं, टच कर सकते हैं, स्मेल कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें थिंग में आ जाती हैं। तो नाउन की डेफिनेशन में जो थिंग मेंशन होता है ना, उसका मतलब ये होता है something that can be think of, ऐसी भी कोई चीज़ जिसके बारे में हम सोच सकते हैं, ठीक है, वो भी उसमें आ जाती है। But can not perceive by the senses, लेकिन उसको हम सेंसेस के द्वारा परसीव नहीं कर सकते। आगे देखते हैं एडजेक्टिव क्या होता है। एडजेक्टिव वो चीज़ होती है, a word use to add something to the meaning of a noun, जो नाउन के मीनिंग में कुछ ना कुछ ऐड कर देता है। जैसे बॉय, बॉय क्या है? नाउन है, कॉमन नाउन है, ठीक है, कॉमन नाउन है। लेकिन इसके आगे हमने ब्रेव लगा दिया, बहादुर, ठीक है, तो ये कैसा हो गया? ये इस बॉय की विशेषता बता रहा है, इसको इसने इसके मीनिंग को बढ़ा दिया, ठीक है। बॉय कैसा है? ब्रेव है, तो ये क्या है? एडजेक्टिव है, राइट। अगला, there are twenty boys in this class. अब इसमें देखो दो एडजेक्टिव है, एक तो बॉयज हैं, बॉयज कितने हैं? बॉयज की विशेषता है बीस है, वो ना कितने नंबर में? बीस हैं, तो ये एडजेक्टिव ऑफ नंबर है। आगे बताएंगे, ऐसा नहीं है, आज जब हम एडजेक्टिव पढ़ेंगे तब आगे उसके सारे क्लासिफिकेशन बताएंगे। तो ये ट्वेंटी है। इसके बाद ये जो दिस है, क्लास कौन सी? यह है क्लास, ठीक है। तो ये जो दिस है, कई बार लोग इसको प्रोनाउन लगा के आ जाते हैं, होता है, होता है, ऐसा नहीं है, लेकिन यहाँ पे ये क्या है? एडजेक्टिव है, राइट। आगे देखते हैं, क्योंकि ये क्लास की विशेषता बता रहा है। आगे प्रोनाउन, ये क्या होता है? जिसको हम नाउन की जगह पे यूज कर लेते हैं। जैसे John is absent because he is ill, John absent था क्योंकि वह बीमार है। अब दो बार तो जॉन यूज करेंगे तो सेंटेंस का थोड़ा सा ऐसा नहीं है कि वो सेंटेंस गलत हो जाएगा, लेकिन उसकी जो सुंदरता है वो बिगड़ जाएगी थोड़ी सी, अगर हम दो बार एक ही नाम को यूज करेंगे तो। हम दूसरी बार में उसकी जगह क्या यूज करते हैं? प्रोनाउन यूज करते हैं जनरली, ठीक है। तो जिस वर्ड को नाउन की जगह यूज किया जाता है वो क्या होता है? प्रोनाउन होता है। The books are where you left them, ठीक है। अब यहाँ पे देम की जगह अगर हम दोबारा बुक्स यूज करते हैं तो वो सही नहीं रहती चीज़, तो यहाँ पे बुक की जगह हमने क्या यूज किया है? देम, तो ये क्या है? प्रोनाउन है, राइट। अगला देखते हैं वर्ब क्या होती है। A verb is a word used to express an action और स्टेट। वर्ब क्या है? सेंटेंस में एक्शन या स्टेट को बताता है कि चल क्या रहा है सेंटेंस में। जैसे एग्जांपल देखते हैं, the girl wrote a letter to her cousin, लड़की ने क्या लिखा? अपने कजिन को पत्र लिखा। तो इस, इस सेंटेंस में क्या हो रहा है? लिखा जा रहा है, ठीक है। क्या लिखा जा रहा है? पत्र लिखा जा रहा है। तो ये जो, जो चीज़ बता रहा है कि सेंटेंस में क्या एक्शन हो रहा है या उस, उसकी स्टेट क्या है, तो ये क्या है? ये आपकी वर्ब है। जैसे कोलकाता इज बिग सिटी, तो इज यहाँ पे क्या है? वर्ब है। अगला, iron and copper are useful metals, ये क्या है? वर्ब है। आगे देखते हैं, फिर से बता रहा हूँ, एक एक चीज़ हम पढ़ेंगे डिटेल में, और जिनको भी Paid Batch चाहिए वो मुझे WhatsApp पे कांटेक्ट कर सकते हैं। थर्टीन क्वेश्चन है, an adverb is a word use to add something to the meaning of a verb and adjective और अनदर एडवर्ब। अब ये कमाल की चीज़ होती है, ठीक है, नाउन को छोड़ के वर्ब, एडजेक्टिव, इवन एडवर्ब, इसके भी आगे अगर ये तो इसको कुछ मॉडिफाई कर रहा है या इसके मीनिंग में कुछ ऐड कर रहा है तो वो क्या होगा, एडवर्ब। बात समझ में आई? ये किस किस चीज़ को क्वालिफाई करता है, फिर से एक बार समझ लो, वर्ब को, ठीक है, नाउन और प्रोनाउन को छोड़ के वर्ब को, एडजेक्टिव को और एडवर्ब को। जैसे ही वर्कड द सम क्विकली, ठीक है, उसने जो सम है मतलब जो सवाल है वो बहुत जल्दी सॉल्व कर लिए, किए जल्दी किए, वर्क यहाँ पे वर्ब है, जल्दी किए, ठीक है, वर्ब के वर्ब को भी क्वालिफाई करता है, काम किया लेकिन जल्दी कर लिया, तो ये क्या हो गया, एडवर्ब हो गया। तो ये यहाँ पे वर्ब को क्वालिफाई करता है। समझ में आया? अगला देखो, हाँ इसको फिर से देखते हैं। This flower is very beautiful, this flower is very beautiful. अब देखो ये ब्यूटीफुल तो क्या है, फ्लावर कैसा है, ब्यूटीफुल है, सुंदर है, तो ये तो एडजेक्टिव है, राइट। अब वेरी ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल के भी आगे वेरी लगा दिया हमने, तो ये इसको क्वालिफाई कर रहा है ब्यूटीफुल को, तो वेरी क्या है, एडवर्ब है। समझ में आया? ठीक है, ये एडजेक्टिव की भी विशेषता बता रहा है, ब्यूटीफुल तो है, वेरी ब्यूटीफुल है, राइट। इतना समझ में आ गया। अब अगला देखते हैं, she pronounce the word quite correctly. अब देखो इसमें, देखो इसमें और चीज़ें हैं, जैसे उसने वर्ड को प्रोनाउंस किया, पहले तो कैसे प्रोनाउंस किया, करेक्टली। सबसे तो क्या कर रही है वो सेंटेंस में, प्रोनाउंस कर रही है, ठीक है, काम क्या हो रहा है, प्रोनाउंस करना, तो ये तो वर्ब है। कैसे कर रही है, करेक्टली कर रही है, तो ये तो एडवर्ब हुआ है ना, ठीक है। प्रोनाउंस किया और करेक्टली किया, तो वर्ब की विशेषता कौन बता रहा है, ये एडवर्ब, ठीक है, तो ये करेक्टली एडवर्ब। अब इसकी भी विशेषता ये क्वाइट इसके आगे लग गया भाई, तो ये एक और एडवर्ब आ गया। बात समझ में आ गई, ठीक है। She pronounce the word quite correctly, correctly तो किया, क्वाइट करेक्टली काफ़ी ठीक से किया, तो ये दो एडवर्ब हो गए। आई होप आपको इतना क्लियर हुआ होगा, राइट। अब आगे देखते हैं प्रीपोजिशन क्या होती है भाई। प्रीपोजिशन वो चीज़ होती है that is used with a noun or pronoun to show how the person or thing denoted by the noun or pronoun stands in relation to something else. मतलब जो सेंटेंस में जो भी नाउन या प्रोनाउन है उसका बाकी पार्ट ऑफ सेंटेंस के साथ कैसे रिलेशन है, ये कौन बताता है, प्रीपोजिशन बताती है। जैसे एग्जांपल देखते हैं, there is a cow in the garden. Cow कहाँ पे, गार्डन में, तो काउ गार्डन में, ये इन क्या है यहाँ पे, प्रीपोजिशन है। Girl is fond of music, ठीक है, ऑफ क्या है, प्रीपोजिशन है। A fair little girl sat under a tree, ठीक है, जो गर्ल है वो ट्री के नीचे बैठी हुई है, तो यहाँ पे ट्री क्या है, ट्री क्या है? नाउन है, ठीक है। इसका जो रिलेशन है वो बाकी पार्ट ऑफ सेंटेंस के साथ किसके द्वारा बताया जा रहा है? अंडर के द्वारा। आई होप इतना क्लियर हुआ होगा आपको। आगे देखते हैं, आगे हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे क्योंकि प्रीपोजिशन है वो काफ़ी कंफ्यूजिंग टॉपिक है। इसको ऐसे मैं यहाँ पे ब्रीफ में एकदम आपके सारे कंसेप्ट क्लियर नहीं कर सकता। आगे जब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे तब आपको मैं और अच्छे से चीज़ें समझाऊंगा। अभी आप बस इतना जान लीजिए कि ये नाउन या प्रोनाउन का बाकी पार्ट ऑफ सेंटेंस के साथ में रिलेशन जो है वो बताता है। आगे कंजंक्शन क्या है? ये दो वर्ड को ज्वाइन या दो सेंटेंस को ज्वाइन करता है। जैसे राम और हरी दो वर्ड है, इनको ज्वाइन कर दिया एंड से, ये तो एंड क्या है? कंजंक्शन है। टू और टू को इससे ज्वाइन कर दिया तो एंड क्या है? कंजंक्शन है। यहाँ पे दो सेंटेंस है, ठीक है, इनको ज्वाइन कर दिया किससे? वर्ड से। I went fast but missed the train, तो ये भी क्या है? कंजंक्शन है। तो जो दो वर्ड या दो सेंटेंस को ज्वाइन करे वो कंजंक्शन है। इंटरजेक्शन क्या है? इंटरजेक्शन जो सडन फीलिंग को एक्सप्रेस करता है, जैसे hurrah we have won the game. कभी कभी होता है ना अचानक से आपकी फीलिंग्स निकल के बाहर हो जाती हैं, कभी चौका लगता है मैच में, आउट हो जाता है, ओ क्या हो गया ये, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ वर्ड हैं क्लासीफाई किए गए इंग्लिश में, तो वो क्या होते हैं? इंटरजेक्शन होते हैं। तो एलएस सी स्टैट जनरली जब हम अपनी कोई भी सैड फीलिंग को एक्सप्रेस करते हैं तो एलएस का प्रयोग करते हैं। आगे देखेंगे जब इंटरजेक्शन पढ़ेंगे। अब देखते हो इसमें कुछ चीज़ें हैं। Some modern grammars include determiners. Determiners होते हैं among the parts of speech, मतलब जैसे तो जनरली 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच ही होते हैं, लेकिन कई मॉडर्न ग्रामर्स में एक और दे दिया है डिटरमाइनर्स। लेकिन डिटरमाइनर्स जो वर्ड होते हैं ए एंड द, किनको कहते हैं? जो कोई चीज़ डिटरमाइन करते हैं, ठीक है। This, that, these, those, every, each, some, any, my, his, one, two, etcetera. तो ये क्या करते हैं? ये किसी भी वर्ड के मीनिंग को थोड़ा सा लिमिट कर देते हैं, सीमित कर देते हैं, ठीक है। तो in this book, as in many traditional grammars, all determiners except a and the, a and the को छोड़ के बाकी सारों को क्लासिफाई किया गया है अमंग एडजेक्टिव्स, ठीक है। इतना ध्यान रहेगा, जब हम आगे पढ़ेंगे तो इन सारी चीज़ों की बात करेंगे। अभी जो ये होते हैं ना 1 2 3 और फर्स्ट सेकंड थर्ड, इन्हें ऑर्डिनल कार्डिनल बोलते हैं, आगे हम पढ़ेंगे तब आप देखना। 18 है, As words are divided into different class according to the work they do in a sentence, it is clear that we cannot say to which part of speech a word belongs unless, जैसे मैंने आपको बताया था कि किसी को हम टैग नहीं दे सकते, जैसे ये आफ्टर है भाई, ये तीनों केसेस में ये अलग-अलग है, कहीं पे एडवर्ब है, कहीं पे प्रीपोजिशन है, कहीं पे कंजंक्शन है। तो हम किसी वर्ड को टैग नहीं दे सकते कि ये पर्टिकुलर वर्ड यही है, ठीक है। और हम देखेंगे कि उसका यूज क्या है सेंटेंस में, उस हिसाब से हम उसको क्लासीफाई करेंगे। तो आप याद मत कर लेना कि ये आफ्टर जो है वो प्रीपोजिशन ही होती है, वो एडवर्ब भी हो सकता है, कंजंक्शन भी हो सकता है। इसीलिए तो कंसेप्ट क्लियर होना जरूरी है। लोग करते क्या है, देखा लगा दिया, पिछली बार ऐसे ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आए थे, ठीक है। तो देखते हैं, अब यहाँ पे मैं आपको ये तीनों समझाता हूँ, बहुत आपको क्लियर होगा। दे अराइव्ड सून आफ्टर, ठीक है, दे अराइव्ड सून आफ्टर, वो उसके बाद जल्दी आ गए, तो आ गए जल्दी आ गए, ठीक है। अब सून को भी कौन क्लासीफाई कर रहा है? आफ्टर, तो आए जल्दी आए, ठीक है। तो ये तो सून तो पहले ही एडवर्ब है, उसके आगे एक और एडवर्ब लगा दिया है, वो क्या है? आफ्टर। बात समझ में आई। अब they arrived after us, they arrived after us, तो यहाँ पे आफ्टर क्या है? यहाँ पे after as a preposition work कर रहा है, क्योंकि ये नाउन या प्रोनाउन को बाकी पार्ट ऑफ सेंटेंस से रिलेट कर रहा है, ठीक है। क्यों ये अस को बाकी जो अस है इसको बाकी पार्ट ऑफ सेंटेंस से जोड़ रहा है, इसीलिए आफ्टर क्या है? प्रीपोजिशन है यहाँ पे। आगे नेक्स्ट देखते हैं, आ, ये है कंजंक्शन। यहाँ पे कंजंक्शन है, ये दो सेंटेंस को जोड़ रहा है। दे अराइव्ड वी हैड लेफ्ट, ठीक है, आफ्टर वी हैड लेफ्ट, जब हम चले गए उसके बाद वो आए, तो यहाँ पे ये दो सेंटेंस है, इनको कौन जोड़ रहा है? आफ्टर, इसीलिए ये यहाँ पे क्या है? कंजंक्शन। इनको भी हम डिटेल में पढ़ेंगे और अच्छे से चीज़ें क्लियर होंगी। बस आप इतना समझ लीजिए कि किसी वर्ड को आप याद मत कर लेना कि वर्ड याद कर लिया कि ये यही होता है, ऐसा नहीं होता है भाई। ये कोई भी वर्ड जो है वो सेंटेंस में उसके यूज के हिसाब से उसका क्लासिफिकेशन होता है। चलिए एक एक्सरसाइज है, करते हैं, आप लोग ट्राई करना आंसर करने का, क्या चीज़ है ये, थोड़ा सा पॉज करके वीडियो। जैसे ये पहला है स्टिल वाटर्स वन डीप, ठीक है, तो यहाँ पे स्टिल क्या है ये आपको बताना है। चलो आप पॉज करके ट्राई करना आंसर करने की, मैं तो जल्दी जल्दी कराऊंगा वरना वीडियो लंबी खिंच जाएगी, ठीक है। तो स्टिल यहाँ पे क्या है, स्टिल मतलब रुका हुआ या ठहरा हुआ पानी जो है, तो यहाँ पे जो वाटर है, वाटर की विशेषता कौन बता रहा है? स्टिल। वाटर अपना नाउन है, तो स्टिल क्या हो जाएगा? नाउन की विशेषता बताने वाला एडजेक्टिव हो जाएगा, राइट। सेकंड है, he still lives in that house, वह अभी तक उस घर में रहता है, ठीक है। अब लिव माने रहना, ठीक है, ये क्या है, ये सेंटेंस में वर्ब है। स्टिल लिव्स, वर्ब को क्वालिफाई कौन कर रहा है? स्टिल। देखो अब यहाँ पे दो बार, यहाँ पे एडजेक्टिव था, यहाँ पे स्टिल क्या है? एडवर्ब है, क्योंकि भाई ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है। अब यहाँ पे स्टिल नाउन को क्वालिफाई कर रहा था इसलिए एडजेक्टिव था, यहाँ पे वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है। सेकंड है, after the storm comes the calm, after the storm comes the calm. Storm मतलब तूफान के बाद क्या आती है? शांति आती है, शांति आती है, ठीक है। तो यहाँ पे आफ्टर क्या है? प्रीपोजिशन है। ये इस स्टॉर्म जो ये नाउन है इसको बात, स्टॉर्म क्या है? तूफान नाउन ही तो हुआ, भले ही एब्स्ट्रैक्ट है, देख नहीं सकते हम उसको, लेकिन महसूस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या है? नाउन है। तूफान नाम ही तो है ना किसी चीज़ का जो आता है, है ना। तो जब भी हम, मैंने बताया किसी चीज़ का नाम रख देंगे वो क्या है? नाउन है। तो इसको बाकी पार्ट ऑफ सेंटेंस के साथ ये क्या कर रहा है? जोड़ रहा है। तो यहाँ पे ये क्या है? प्रीपोजिशन है। आफ्टर क्या है यहाँ पे? प्रीपोजिशन है, राइट। अगला देखो, अब देखो यहाँ पे भी आफ्टर आ गया। The after if effects of the drugs are bad, ये बैड छुप गया यहाँ पे। तो एफेक्ट्स, एफेक्ट्स क्या है? प्रभाव, प्रभाव, ठीक है, किसी चीज़ के प्रभाव, प्रभाव क्या है? नाउन है, और नाउन की विशेषता आफ्टर बता रहा है, ये क्या है? एडजेक्टिव है, राइट।
आगे देखिए, the up train is late. Train क्या है? नाउन है, कॉमन नाउन है, कोई सी भी ट्रेन हो उसको ट्रेन बोलेंगे। उसके आगे अप लगाए तो अप क्या है? एडजेक्टिव है। आगे देखिए, it weighs about a pound. तो यहाँ पे वेज तो सीधा सीधा दिख रहा होगा, वर्ब है, ठीक है। इसका जो भार कितना हो रहा है? अबाउट अ पाउंड। तो it weighs about a pound, it subject है, उसके आगे वर्ब है, बाकी ऑब्जेक्ट है। आगे देखते हैं seventh, he told us all about the battle. He told us all about the battle. तो इसमें आप थोड़ा सोचिए अबाउट क्या है। देखिए अबाउट क्या है? बैटल है, क्योंकि ये ऑल और द बैटल का रिलेशन बता रही है, ठीक है। ही उसने हमें बैटल के बारे में बताया, तो अबाउट क्या है यहाँ पे? प्रीपोजिशन है। आगे एट है, he was only a yard of me. तो यहाँ पे यार्ड ऑफ मी के बीच में कौन रिलेशन बता रहा है? Of. He was only a yard of me, ठीक है, वह मुझसे बस एक गज दूरी पे था। तो ऑफ यहाँ पे क्या है? प्रीपोजिशन है। आप सेंटेंस को थोड़ा सा हिंदी में भी मीनिंग निकालेंगे ना, तब भी आपको पता चल जाएगा कि प्रीपोजिशन है, कंजंक्शन है। वह मुझसे बस एक गज की दूरी पर था, मुझसे एक गज की दूरी पर था। तो यहाँ पे आपको पता चल रहा है ये जोड़ नहीं रहा है, उनके बीच में संबंध बता रहा है। राम और श्याम, ये आपको सीधा सीधा पता चल रहा है ये दोनों चीज़ें ऐड हो रही हैं, ठीक है। तो ये क्या है? ये प्रीपोजिशन है। आगे देखते हैं next, suddenly one of the wheels came off. अचानक से एक पहिया निकल गया। यहाँ पे भी ऑफ क्या है? केम ऑफ, ठीक है। यहाँ पे देखो ऑफ प्रीपोजिशन नहीं है, केम मतलब केम वर्ब है और केम ऑफ, ठीक है। तो यहाँ पे ये वर्ब को क्वालिफाई करता है ऑफ, ये क्या है? एडवर्ब है। क्या है? एडवर्ब। आई होप समझ में आया। केम के साथ ऑफ लगाए ना, केम वर्ब है तो ये क्या होगा? ये एडवर्ब होगा। आगे Mohammedans fast in the month of Ramzan. यहाँ पे मुस्लिम्स भी कह सकते हैं, तो फास्ट क्या है? यहाँ पे फास्ट रखते हैं, ठीक है, व्रत रखते हैं, तो ये क्या है? ये वर्ब है, ये तो दिख रहा होगा क्लियर। लेकिन ये फास्ट जो है वो वाला फास्ट है, व्रत रखना, और ये नाउन है। ही कैप्ट, क्योंकि यहाँ पे वर्ब क्या है? ये कैप्ट है। He kept the fast for a week, उसने एक वीक तक फास्ट रखा, ठीक है। ये कैसा है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। यहाँ पे ये सेंटेंस के, के एक्शन को बता रही है कि क्या रखा जा रहा है, क्या हो रहा है, फास्ट रखा जा रहा है, ठीक है, समझ में आया। यहाँ पे जो कैप्ट है वही एक्शन को बता दे रहा है। ये क्या है? ये प्रॉपर नाउन है, ठीक है। क्या रखा जा रहा है? फास्ट, ठीक है। He kept the fast for a week, उसने एक हफ्ते तक क्या रखा? रखा, क्या रखा? व्रत रखा। तो व्रत क्या है? नाउन है। आई होप इतना क्लियर हुआ होगा। अब देखो ट्वेल्थ है, इसको थोड़ा सा जूम करते हैं तब आई होप आपको ज़्यादा क्लियर होगा। He is on the committee, तो वह और उसके कमेटी के बीच में रिलेशन कौन बता रहा है? ऑन। तो ये क्या है? प्रीपोजिशन है। Let us move on, let us move on, अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो मूव क्या है? वर्ब है, उसका मतलब होता है बढ़ना, हिलना, जो भी है। और ऑन इसके साथ लगाए तो ये क्या है? एडवर्ब है, राइट। आगे देखते हैं, sit down and rest a while, ठीक है।
सिट डाउन, सिट वर्ब है, वेस्ट वर्ब है। अब सिट डाउन, बैठ जाओ और कुछ देर के लिए आराम करते हैं, कुछ देर के लिए, कुछ जो वाइल है ये क्या है यहाँ पे, नाउन है, कुछ देर, ठीक है, उसके लिए हम क्या करते हैं, वेस्ट अ वाइल, आराम करते हैं, ठीक है। वाइल एडजेक्टिव है, नहीं है, ठीक है, प्रोनाउन है, नहीं है, क्या है, नाउन है। कुछ देर के लिए क्या करते हैं, आराम करते हैं, right. I will watch while you sleep, I will watch while you sleep, I will watch मैं देखूंगा, you sleep तुम सो सोते सोओगे जब, तो वाइल यहाँ पे इन दोनों को कनेक्ट कर रहा है, ये क्या है, कंजंक्शन है। आगे देखिए और एक सेंटेंस बहुत अच्छा है, they while away their evening with books and games. उन्होंने अपनी जो शाम थी वो किसके साथ बिता दी, बुक्स और गेम्स के साथ। वाइल अवे माने होता है अपनी जो uh, कोई समय बिताना, ठीक है, कुछ काम करते हुए कुछ समय बिताना, तो ये समय बिताना, ये समय बिता रहे हैं, ये क्या है, वर्ब है। तो आगे मैंने फिर से बताया, जब मैं पार्ट्स ऑफ स्पीच को और डिटेल में पढ़ाऊंगा, अभी तो मैंने आपको एक ब्रीफिंग देके ये एक्सरसाइज करा दी, जब और डिटेल में पढ़ेंगे तो चीज़ें और क्लियर होंगी और अच्छे से आपको चीज़ें समझ में आएंगी। पूरी वैन एंड मार्टिना हम पढ़ेंगे, जो भी हमारा Paid Batch चल रहा है, और इसमें हम लिटरेचर के दो ऑथर अभी तक कवर करा चुके हैं, tgt PGT दोनों बैच चल रहे हैं, तो जिनको भी बैच चाहिए हो वो मुझसे कांटेक्ट करें। और मेरी तरफ से ऐसा कोई फोर्स नहीं है कि आपको बैच लेना ही लेना है। चैनल पे काफ़ी फ्री वीडियोज़ भी पड़ी हुई हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिए, ऐसा नहीं है कि मैं बस Paid Batch ही चला रहा हूँ, इस पर भी वीडियोज आती रहेंगी, इस पर भी जो भी कॉन्टेंट आएगा आपके लिए यूजफुल ही होगा। तो बस इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, कुछ नहीं जाएगा आपका बटन दबाने में, है ना। और बस मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.